आलो ग्यर्ज जागरूती दोस्तों पूरे भारत में करिब 90 परतिशत लोग मूँ के बीमारी से पीडित है जिहां ये हम नहीं WHO की रिपॉट कहती है दातों की समस्या लेकर हम डेंटिस्ट के पाज जाते हैं सबसे पहले एक्सरे, फिर रूट कैनलिंग, फिर दवाएंग, ट्रीटमेंट इसमें हम कुछ दें हॉस्पिटल के चक्कर काटते हैं इसमें समय और पेशंट की होने वाली तकलिफ ये आज के दौर में बहुत कटीन है इनी कटनाईयों से मुक्ती चाहते हैं तो चलिए, आज आरो के जागरूती में हम मिलेंगे डौक्टर हिमांशु गुपता जी से डौक्टर गुपता जी ने जनता की सेवा के लिए एक ऐसा टेंटल होस्पिटल दिया है जो मराठवडा, महाराष्ट या शायद ही पूरे भारत देश में होगा जी हाँ, oralcare.co.in hospital जिसमें हमारे मुँ से समंदित सारे बिमारियों का इलाज सूपर स्पेशालिस्ट डौक्टर के हातों से होता है दातों से समंदित समस्याओं का एक दिन में इलाज करके मरीद घर जा सकेंगे सिंगल डे डेंटेस्ट्री के माध्यम से बार बार चक्कर लगाने की अवशक्ता नहीं एक स्रे से लेकर एडवांस 3D स्कैन टेकनिक जैसी बहुत सी सुविदाएं एक इछत के निचे शायद ही पूरे भारत में कहीं हो और वो हमारे अपने औरंगवाज शहर में oralcare.co.in hospital में पिछले हफ्टे काई हम एक केस आप से शेर करते हैं road traffic accident एक बैंक की अधिकारी मैडम वो अपने घर जा रहे थे और रस्ते में कोई accident हुआ उनका helmet पूरा नहीं था helmet था पर सामने का पाट नहीं था वो गिरे और उनको फ्रेक्चर हुआ जनरली पास के hospital में जाने पर जो investigation उनको बताये उन्होंने किये जो scan उन्होंने बताया वो scan में fracture दिख रहे थे पर कम दिख रहे थे हॉस्पिटल में आने पर उनका हमने 3D CT scan किया और पूरा चेहरा एक 3D चेहरा बन गया और उसमें आमें एक एक चीज दिख रही थी कहां पर कितने फ्रेक्चर थे शाम का समय था लेकिन 24 गंटे के अंदर अंदर उनका उप्चार किया और next day वो अपने घर सब उशल जा सके साथ फ्रेक्चर थे उनके फेस पर दोनों साइट के जॉइंट टूटे हुए थे उपर का जबला टूटा हुआ था यह पूरा का पूरा टीटमेंट इसलिए संभव हो सका क्योंकि डाइग्नॉसिस जो बहुत इंप्वार्टेंट है वो बारिकी से की जा सकी और उनको जो लगने वाला टीटमेंट था अगेन ओरल सर्जन एंड जेनरल सर्जन के कॉंबिनेशन से उनको प्रोवाइड किया गया और आज देखकर आप यह नहीं बता सकते हैं कि साथ दिन पहले इनके चेहरे पर साथ फ्रेक्शर हो चुका है तो यह तक्निकी एडवांसमेंट जो है उसके लिए लगने वाला जो 3D-CBCT स्कैन करते हैं और वो भी हमारे यहां पर उपलब्द है यह भारत में इस प्रकार का पहला ही CBCT स्कैन है जो 3D कंस्ट्रक्शन के साथ में बड़े चेहरे को एक-एक बारीकी के साथ में होने वाले नुकसान को पहचान सकता है देख सकता हूं मैं pediatric dentist हूं इसके अंदर जो छोटे बच्चे होते उनमें समय से पहले दातों को खीड लग जाना जिसके कारण उनकी जो दात गिरने का एक समय होता है दात आने का भी एक समय होता है अगर दात समय से पहले खीड रहे है और उसके वज़े से गिर रहे है उसके वज़े से सब्सक्राइब करता है जिसमें सारा कुछ आता है जिसमें कुछ खराब आदते होते हैं जैसे अंगूठा चूसना जबान लगाना दात पे दात खसना यह सारे ट्रीट्मेंट ऑप्शन्स पीडियाट्रिक टेंटेस्ट करता है डॉक्टर आभा घुपता, मेंली हमारा जो सेंटर का उदेश्य यह है कि पेशन्स को बार-बार आना ना पड़े इस लाइक सिंगल डे डेंटिस्ट्री पेशन्ट आया तो उसका मेक्सिमम वर्ग जो है एक ही बार में हो जाए नॉर्मली क्या होता है कि पेशन्स को यही फियर रहता है कि बार-बार जाना पड़ता है हमको चक्कर जादा लगाना पड़ता है तो उसके लिए भी हैवे सिंगल डे डेंटिस्ट्री प्रीमियम डेंटिस्ट्री वो हमारे पास सुविधा उपलब है सो ओरल रेडियोलोजी में एक अलग ब्रांश है जिसमें 3D इमेज दिखते है पूरे फेस के और दात के भी तो दात में जो भी छोटा जोटा भी प्रॉब्लम रहा तो उसकी वो एक्सरे या फिर वो 3D इमेजिंग की वज़े से हमको सब दिखता है और ट्रीटमेंट पेश फिर अधर दाट यह जो जो जोर होता है तो उसकी भी ट्रीटमेंट हम लोग करते हैं मैं ओरल एल मेजलोफेशल सर्जान हूँ जो की मूग का दाद का जबडा जबान इन से रिलिटेट जो भी सर्जिकल पार्ट है यह मैं खुद अपरेट करता हूँ बेसिकली इडिल्स विथ ब्रेसलेस देंटिस्ट्री और ब्रेस देंटिस्ट्री ओरल केर.co.in इस सेंटर पर हमारे तीन मुख्य भाग हैं एक क्लिनिकल डेंटिस्ट्री में अच्छे से अच्छी सुविदा देना दूसरा डेंटिस्ट्री में रिसर्च को बड़ावा देना और तीसरा जो डेंटल प्रोफेशनल्स अल्रेडी प्रेक्टिस कर रहे हैं और उन्हें नई स्किल्स और नए डेंटल टेक्नलोजी के ब में डेंटिस्टी के सभी स्पेशलिस्ट उपलब्ध हैं और oralcare.co.in center पर डेंटिस्टी को लगने वाली सभी सुविधाएं एक ही जगा उपस्तित हैं उपलब्ध हैं डेंटल रेडियोलोजी, डेंटल पैतलोजी, रूटीन पैतलोजी, फार्मेसी, डेंटिस्टी के सभी विभाग यहाँ पर सवेरे 9 से लेकर शाम को 9 बजे तक सभी सुविधाओं के साथ उपलब्ध हैं डेंटिस्टी में बहुत सारे क्लिनिक्स और अगाबाद में हैं लेकिन हो सकता है उनके पास इस प्रकार की सभी सुविधाएं ना हो तो डेंटिस्ट भी खुद आकर यहाँ पर अपने रोगियों को टीटमेंट खुद कर सकते हैं और यदि वो रेफर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं हम इस सेंटर के माध्यम से डेंटल प्रोफेशनल्स और पेशेंट्स दोनों को ही सपोर्ट कर रहे हैं और दोनों के लिए ही हमने सभी सुविधाएं ओपन रखे हैं